फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं suzlon energy की और साथ में हम बात करेंगे ऊर्जा ग्लोबल की। आज दोनों स्टॉक में आपको गिरावट देखने को मिली होगी, लेकिन ये गिरावट सिर्फ ऊर्जा ग्लोबल और suzlon energy तक ही सीमित नहीं है, बल्कि बहुत सारे स्टॉक है जो बहुत ज़्यादा गिरावट में है और इसके पीछे वजह असली क्या है जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। जिस तरह से पॉजिटिव माहौल फिर से निगेटिव बना, उसके पीछे वजह क्या है वो भी जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और सबसे बड़ी बात यह है, क्या इस समय हमें suzlon energy और ऊर्जा ग्लोबल में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर अभी हमें इन स्टॉक को अवॉइड करना चाहिए। बहुत सारी बातें जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे एक बड़ी इनसाइडर ट्रेडिंग की रिपोर्ट निकल के आ रही है। ये खबर है, ये बहुत ज़्यादा चौंकाने वाली है, तो इसको भी हम डिस्कस करेंगे। काफ़ी लोगों को चिंता होती है कि हमने सुजलॉन में निवेश तो कर लिया है, ऊर्जा ग्लोबल में हमने इन्वेस्टमेंट किया, अब क्या हमारा निवेश डूब जाएगा, क्या हमको लॉस होगा? तो ये वीडियो पूरा देके आपको सारी की सारी टेंशन आपकी खत्म हो जाएगी। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, बाजार में आज क्यों गिरावट हुई, इसके पीछे अगर आपको वजह जाननी है तो हमने ऑलरेडी इसके पहले मार्केट पे वीडियो बनाया, उसको जाके देखे, आपको सारी बातें समझ में आ जाएगी कि आखिर ये बाजी क्यों पलटी, क्यों इतनी बड़ी गिरावट की संभावना बनी जबकि मा-, पूरा माहौल पॉजिटिव था। तो अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा और आपको कल की रणनीति सेट करने में भी संभावना मिल जाएगी, तो आप वीडियो जरूर देखें। अब बात करते हैं आज के कारोबार की। तो आज बीएसई सेंसेक्स में करीब 57,292 का इस तरह में देखने को मिला, यानी करीब 571 पॉइंट की गिरावट हुई, 0.99% गिरा अपना बीएसई सेंसेक्स। और ये जो गिरावट हुई इसके पीछे जो असली वजह है वो है एफआईआई। एफआईआई ने आज बहुत बड़ी खरीदारी की, बहुत बड़ी बिकवाली की है, यानी पिछले कई दिनों से जो धीरे धीरे बाहर बनने की कोशिश करते उन्होंने बहुत ज़्यादा भारी भारी क्वांटिटी में आज माल बेचा। और इसके पीछे सबसे बड़ी वजह बनी कि जब हमारे घरेलू बड़े निवेशक और साथ में म्यूचुअल फंड ने जब बिकवाली शुरू की तो उनको समझ में आया कि अभी हमें थोड़ा वेट कर लेना चाहिए, अभी बाजार का बॉटम नहीं बना है, फिर से तेजी की संभावना के ऊपर लगाम उसी वजह से लगी है क्योंकि यहाँ पे उनको समझ में आ गया एफआई को कि अभी भी गिरावट हो सकती है और इस वजह से उन्होंने अपनी स्ट्रेटेजी को चेंज किया और आज बिकवाली की और भारी बिकवाली की। इस वजह से आज माहौल थोड़ा सा निगेटिव हुआ, लेकिन आज फिर से हमारे घरेलू निवेशकों ने बाजार को थामा, उन्होंने आज खरीदारी की है, तो पॉजिटिव माहौल आगे बनता रहेगा। बड़ी गिरावट की अब संभावना नहीं है, लेकिन कुछ निगेटिव रीजन बने हुए हैं, उसको उस वीडियो के माध्यम से हमने डिस्कस किया, जाके आप देख सकते हैं बाजार पे वीडियो। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि आज निफ्टी एनर्जी में भी काफ़ी बड़ी गिरावट हुई है। निफ्टी एनर्जी 24,936 पर आ चुका है, जहाँ पे 1.45% की बड़ी गिरावट देखने को मिली। अब suzlon energy की अगर हम बात करें तो आज स्टॉक ओपन हुआ 9.85 पर, यही दिन भर की हाई थी, लो 9.50 का, और अंत में 9.55 पर क्लोजिंग हुई, जहाँ पे 2.05% की हमें गिरावट देखने को मिली। और अगर वॉल्यूम को हम देखें तो बीएसई में 95 लाख 51,000 का वॉल्यूम हुआ, सामने 54 लाख 39,000 की डिलीवरी उठेगी। डिलीवरी का परसेंटेज 57.55%। एनएसई में अगर हम वॉल्यूम को देखें तो यहाँ पे two crore twenty lakh seventy seven thousand का वॉल्यूम हुआ, सामने one crore twenty four lakh sixty thousand की डिलीवरी उठेगी। डिलीवरी का परसेंटेज 56.44% है। तो दोनों एक्सचेंज में आज अच्छी खासी वॉल्यूम के साथ में कामकाज हुआ। इसके वॉल्यूम को अगर हम एनालिस करें तो पिछले एक महीने पहले इसका 6 करोड़ का वॉल्यूम था, 1 वीक पहले 4 करोड़ बीच का वॉल्यूम हुआ था, और इसका गुरुवार के दिन 5 करोड़ बीच का वॉल्यूम हुआ था, आज 3 करोड़ बीच का वॉल्यूम हुआ। तो कुछ वॉल्यूम में कमी है। यहाँ पे इसकी परफॉर्मेंस अगर देखें तो 4.40 52 वीक का लो है, 13.10 52 वीक का हाई है, फिलहाल स्टॉक 9.60 पे आया। एक बहुत बड़ी जब खबर निकल के आ रही है इनसाइडर ट्रेडिंग की। जैसे कि आपने देखा होगा पिछले कई दिनों से लगातार प्रमोटर ग्रुप से शेयर बेचे जा रहे हैं, और एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है, इस बार प्रमोटर ग्रुप से और शेयर बेचे गए, और जिन्होंने अब ये प्रमोटर ग्रुप में शेयर बेचे उनका नाम है बिपिन हरीलाल शाह, जिन्होंने बड़ी क्वांटिटी में अपना माल बेचा, यानी करीब three lakh fifty thousand share बेचे, और इसकी जो वैल्यू है वो है thirty four lakh eighty four thousand five hundred forty five की, और ये ऑन मार्केट ही बेचा है उन्होंने। करीब 17 तारीख को ये ट्रांजेक्शन हुआ है, 17/3/2022 को, जिसमें उन्होंने ये इतनी भारी क्वांटिटी में माल बेचा है। तो ये जो लगातार प्रमोटर ग्रुप से शेयर बेचे जा रहे हैं और किसी ग्रुप के द्वारा खरीदे जा रहे हैं, ये एक बात समझ में आ रही है कि जल्द ही आपको यहाँ पे कोई नया प्रमोटर आता हुआ दिखाई देगा कि जिस तरह से प्रमोटर होल्डिंग बिल्कुल कम होती जा रही है और ये जो प्रमोटर होल्डिंग की है ये किसी और के पास जा रही है, क्योंकि बड़ी डील के माध्यम से जो माल बेचा जा रहा है कोई ना कोई तो खरीद रहा है। तो बहुत जल्द यहाँ पे किसी और का कंट्रोल होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। जिस तरह से महीने में कम से कम 3 से 4 इनसाइडर ट्रेडिंग की हमने खबर देखी है, उससे एक बात तो समझ में आ चुकी है कि पूरी सोची समझी रणनीति के तहत हो रहा है। यहाँ पे कोई माल बेच रहा है और कोई माल खरीद रहा है, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो इतनी बड़ी भारी क्वांटिटी में अगर माल बेचा जा रहा है तो फिर लगातार लोअर सर्किट लगने चाहिए, लेकिन लोअर सर्किट भी नहीं लग रहे। इसका मतलब तो ये हुआ कि यहाँ पे कोई खरीदारी भी कर रहा है बड़ी क्वांटिटी में, तो इसका मतलब आने वाले समय में हमें कुछ बड़ा चेंजेस होता हुआ दिखाई देगा। लेकिन जो भी होगा suzlon energy का कारोबार में कोई फ़र्क नहीं आएगा, क्योंकि कारोबार इनका तेज़ी से बढ़ रहा है और जिस तरह से इनकी परफॉर्मेंस शानदार हुई है इस बार क्वार्टर थ्री में जो इन्होंने प्रॉफिट पेश किया है, उससे एक बात समझ में आ रही है कि कंपनी तेज़ी से आगे जाएगी, क्योंकि गवर्नमेंट ने पूरी तरह से निर्णय लिया है ग्रीन एनर्जी के कारोबार को आगे लेके जाने के लिए, और इसके लिए ज़रूरी है एक्सपीरियंस कंपनी की। ये बहुत पुरानी कंपनी है, ऐसी कंपनी अगर बंद हो जाएगी तो गवर्नमेंट को बहुत बड़ा धक्का लगेगा। उनकी ग्रीन एनर्जी का जो गोल सेट किया है जीरो कार्बन पॉलिसी का 2070 तक, उसके लिए ज़रूरी है कि जितनी पुरानी कंपनियां वो तेज़ी से फले फूले, तो सरकार पूरी राहत देगी इसको, तो कोई चिंता वाली बात नहीं है, कंपनी बंद होने का कोई सवाल नहीं है। तो आने वाले समय में इसके शेयर की प्राइस भी गिरने की कोई संभावना नहीं। ये मौका है जब खरीदारी करें, आने वाले समय में यहाँ पे डेफिनेटली आपको बहुत अच्छा रिटर्न मिलेगा। लेकिन फिलहाल एक बात का ध्यान रखें बाजार में भयंकर गिरावट हो चुकी है और इस गिरावट की वजह से जो लोगों का रुझान है अब वो स्मॉल कैप से सीधा शिफ्ट हो गया है लार्ज कैप की तरफ, क्योंकि वहाँ पे उनकी वैल्यूएशन काफ़ी अच्छी अट्रैक्टिव लग रही है। तो अब वहाँ पे लार्ज कैप में इन्वेस्टमेंट करने लगे, इस वजह से यहाँ पे ये शेयर थोड़े से अभी रुके हुए, लेकिन जल्द यहाँ पे भी तेज़ी बनेगी, थोड़ा समय लेगी, कोई चिंता वाली बात नहीं है। फिर से प्राइस ऐसे ही इसकी बढ़ेगी। ये suzlon energy में आप लॉन्ग टर्म निवेश करके रखें, कोई चिंता वाली बात नहीं, डरे नहीं बिल्कुल। यहाँ पे कम्युनिटी सेंटीमेंट भी स्टॉक के साथ बना हुआ है। 93% बाय की कॉल है, 3% सेल की कॉल है, 4% होल्ड की कॉल है, मतलब 100 में से 97% लोग लेना पसंद करें, जो इसके लिए एक अच्छी बात है। एक बार इसके पीवट लेवल भी चेक कर लेते हैं, गिरावट में ये कहाँ तक जा सकता है। तो बाजार में और गिरावट होती है तो 9.48 का फर्स्ट सपोर्ट है, ये टूटा तो फिर 9.22 तक स्टॉक जा सकता है। तीसरा सपोर्ट 8.88 का निकल के आ रहा है। पॉजिटिव माहौल बना तो 10.08 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको ब्रेक करते ही 10.42 का रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा और वहां तक पहुंच गया स्टॉक तो फिर 10.68 का तीसरा टारगेट देखने को मिलेगा। तो तेजी बनी तो फिर से जल्दी ये टू डिजिट में जाएगा, कोई चिंता वाली बात नहीं है। तो बाजार में बड़ी गिरावट की कोई संभावना नहीं है, जल्दी पॉजिटिव माहौल में ये स्टॉक फिर दौड़ने लगेंगे। फिलहाल जो खरीदारी है वो लार्ज कैप में हो रही है, इसलिए थोड़ा सा आपको धैर्य के साथ बने रहना होगा। फिलहाल कोई भी स्मॉल कैप शेयरों में बड़ी तेजी नहीं बन रही है। ये बात अलग है कि जो लगातार अपर सर्किट या लोअर सर्किट में चल रहे हैं उनमें वैसे ही अभी भी संभावना चल रही है, क्योंकि काफ़ी कम वहाँ पे ट्रेडिंग होती है। लेकिन suzlon energy एक बहुत बड़ा शेयर है जिसमें काफ़ी हाई वॉल्यूम में कामकाज होता है, तो वहाँ पे अपर सर्किट और लोअर सर्किट का दौर जल्दी ही नहीं हो सकता है। तो ऐसे में यहाँ पे आपको गिरावट थोड़ी दिखेगी, लेकिन जल्दी यहाँ पे ये गिरावट थमेगी और फिर तेज़ी बन जाएगी। चलते हैं ऊर्जा ग्लोबल की तरफ। तो ये फिलहाल अपर सर्किट और लोअर सर्किट में चल रहा है, काफ़ी कम वॉल्यूम में कामकाज होता है। जैसे बाजार में गिरावट की माहौल बनी तो यहाँ पे फिलहाल ये सेवनटीन पॉइंट एट फाइव पर आ चुका है, जहाँ पे आपको फाइव परसेंट का लोअर सर्किट देखने को मिला है। तो एक तरफा ये भी दौड़ा था इलेवन रुपीज़ से, अब यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हो रही है, तो थोड़ा सा वेट करें, कोई चिंता वाली बात नहीं। लॉन्ग टर्म में ये स्टॉक बहुत अच्छा है। इसकी five point one zero fifty rupee का लो है, थर्टी थ्री इसका फिफ्टी रुपी आई है फिलहाल स्टॉक, सेवनटीन पर इसकी आधी कीमत है जो इसने हाई बनाई थी। यहाँ पे कंपनी ने जो अपना विजन पेश किया है सोलह मार्च की बोर्ड मीटिंग में, वो बहुत ही शानदार है, क्योंकि कंपनी एक तरफ तो ईवी बैटरी ईवी बैटरी के कारोबार में तेज़ी से आगे बढ़ रही है और इसके लिए नया टू करोड़ रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट करेंगे ताकि इनका ईवी बैटरी का कारोबार और तेज़ी से बढ़े। साथ में एक नई यूनिट लगाने जा रहे हैं, असेंबलिंग यूनिट, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाएगी, इलेक्ट्रिक स्कूटर बनाएगी। तो कंपनी का कारोबार बहुत तेज़ी से बढ़ने वाला है, तो आने वाले समय में स्टॉक कमाल करेगा। इसमें आप लॉन्ग टर्म के लिए बने रहे। दोनों स्टॉक ऐसे हैं जो आपको आने वाले समय में मल्टी बैगर रिटर्न देंगे। आप एक कम्युनिटी सेंटीमेंट देखें तो स्टॉक के साथ बना हुआ है। 82% बाय की कॉल है, 18% होल्ड की कॉल है, मतलब 100 में से 100% लोग लेना पसंद कर रहे हैं, तो जल्दी यहाँ पे लोअर सर्किट खुल जाएगा। अगर गिरावट हो जाती है तो इसके जो सपोर्ट है वो देख लेते हैं, तो और अगर गिरावट होती है तो फिर 18.43 का फर्स्ट सपोर्ट है, ये टूटा तो फिर 18.12 का प्राइस देखने को मिल सकता है। तीसरा जो सपोर्ट है वो 17.48 का है, लेकिन पॉजिटिव माहौल बना तो 19.38 का पहला रेजिस्टेंस है, इसको ब्रेक करते ही 20.02 का प्राइस देखने को मिलेगा और यहाँ तक पहुंच गया स्टॉक तो फिर 20.33 तक जा सकता है। तो पॉजिटिव माहौल बना तो फिर से ये 20 को क्रॉस कर जाएगा। तो बिल्कुल निवेश बनाए रखे, कोई चिंता की बात नहीं। फिलहाल आपको बड़ी तेजी बनती हुई नहीं दिखाई देगी, क्योंकि फिलहाल जो इन्वेस्टर है उनका रुझान पूरी तरह से लार्ज कैप की तरफ है। तो थोड़ा सा आपको धैर्य के साथ बने रहना, कोई चिंता वाली बात नहीं। यहाँ पे ना आपको बेचना है ना खरीदना है, थोड़ा वेट करना है। लेकिन कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.